जै गुरू देव, मित्रो, हमने पूर्व वीडियो में बताया है कि कुल देवी और कुल देवता को कैसे खोजे, मित्रो, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि कुल देवी और कुल देवता कौन होते हैं और इनकी पूजा करनी क्यों अनिवार्य होती है, मित्र कुल देवता या कुल देवी को सनातन धर्म के अनुसार एक पेत्रिक सनरक्षक देवता के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा किसी गोत्र के पूर्बज उन्हें एक उप्युक्त कुल देवता और कुल देवी के रूप में चुनकर उनकी पूजा करने लगते हैं और एक विशिष्ट क्षेत्र में उनके लिए मंदिरों का निर्मान करवाते हैं ताकि उनका परिवार या समुदाय उनसे आध्यात्मिक रूप से जुड़ा रहें कुल देवताओं को आपके परिवार में सबसे प्रमुख देवी देवता माना जाता है केवल अपने कुल देवता और कुल देवी का सम्मान करने के बाद ही आप अन्य देवी देवताओं के मंदिरों में जा सकते हैं मित्रों कुल देवता और कुलदेवी की स्थापना करके पूजा इसलिए की जाती है। ताकि इनके देवत्व को, किसी कवीले यानी कुल, परिवार, बच्चों को बुरी किस्मत और उनकी देखभाल करने के लिए प्रशन्न किया जा सके। यह इस्थ देवता और गाव के सनरक्षक देवी देवताओं से अलग होते हैं। यह उन देवताओं को दर्शाते हैं, जिनकी विशिष्ट परिवारों द्वारा पूजा की जाती हैं। किये गए अनुष्ठान सभी लोगों के लिए उप्योगी साबित होते हैं। शादियों, बच्चे के जन्व, जनेव संसकार और बच्चे के पहले जनम दिन जैसे। बहुत कुछ शुभायोजनों के बाद देवता का आशिरवाद प्राप्त करने के लिए। कुलदेवता और कुलदेवी मंदिर की पवित्र यात्रा करना अनिवार्य होता है। पुराने समय में मंदिर से जुड़े व्यक्ती के पास एक बड़ी किताब होती थी, जिसमें लोगों के नाम, पते और गोत्र होते थे। ये गंगा तीरत के किनारे बैठे पुरोहित या पंडे के समान होते थे, जिन्हें भाट भी कहा जाता था, जो आपके कुल और गोत्र का नाम लिखते थे। आप अपने परदादा के दादा के नाम से वाकिफ नहीं होनगे, लेकिन आपके पूर्वजों के नाम इन पुजारियों द्वारा दर्ज किये गए हैं। यह आपको अपने परिवार के पेड़ से जुड़े रहने में मदद करता है। सनातन धर्म में परिवार के कुल देवता को आमतौर पर देवता के रूप में माना जाता है। और हमें स्वस्थ और सम्रिध जीवन का आशीरवाद देती है। आपके परिवार में कुल देवता का मंदिर, अत्यदिक महत्वा रखता है। क्योंकि यह आपके पूर्वजों की अनंत दिव्य आत्माओं और उनके आशीरवाद का समा मिलिन है। जो आपके सभी प्रयासों में आपकी मदद और आपके संकटों के समय में आपकी सहायता करते हैं। मित्रों, जब आप अपने परिवार के देपता के मंदिर जाते हैं, तो ये सलाहदी जाती है कि मंदिर के लिए एक उदार मौदरिक योगदान दे। इसके अलावा, अन्नदान की पेशकश करना सुनिश्चित करें। उपासकों और गरीब लोगों को मुफ्ट भोजन देना। एक धर्मार्थ कार्य के रूप में समझे। मित्रो, कुलदेवी या कुलदेवता को परिवार या वंश के रक्षक के रूप में देखा जाता है। वे परिवार के प्रथम पूज्य देवता है। इसलिए किसी भी काम को करने से पहले उन्हें याद रखना जरूरी है। ऐसे कई परिवार हैं जो अपने कुलदेवता के बारे में नहीं जानते हैं।